दोस्तों, आज हम आपको दिखाएँगे कि हिंदवेयर का chimney कैसे सफाई करते हैं। देख देखिए दोस्तों, हमने ये chimney को निकाल करके नीचे ले आए हैं किचन से और आपको दिखाते हैं कि कितना गंदगी है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ऊपर का कवर और ऊपर के कवर में कितना सारा गंदगी जमा हुआ है। पीछे का कवर हमने निकाल दिया है दोस्तों और देखते जाइए कि कितना गंदगी है वो आपको दिखाते जा रहे हैं दोस्तों। ये देखिए पीछे का इसका ब्लोअर और ऊपर का ये ब्लोअर में दोस्तों और पीछे का ब्लोअर देखिए, ये पीछे का जाली इसका निकाल देते हैं दोस्तों। और फिर आपको दिखाते हैं दोस्तों इसका ऊपर में ब्लोअर के अंदर में जो जमा हुआ है उसको गंदगी को। ये देखिए दोस्तों कितना गंदगी जमा हुआ है दोस्तों। इस सब गंदगी को हम लोग बढ़िया से क्लीन करेंगे दोस्तों, बढ़िया से साफ करेंगे दोस्तों। आपको दिखाते हैं अंदर का और जूम करके दोस्तों। ये देखिए इसका ब्लोअर को निकालने के बाद दोस्तों कितना गंदगी इसमें भरा पड़ा है। ये सभी गंदगी को हम लोग बढ़िया से क्लीन करके इसके chimney को चकाचक कर देंगे दोस्तों, न्यू जैसा लगने लगेगा chimney दोस्तों। ये आपको ये दिखा दिए दोस्तों, अंदर का एक बार फिर से दिखाते हैं, उसके बाद इसके ब्लोअर को दिखाते हैं दोस्तों। ये देखिए ब्लोअर को हमने गर्म पानी में डुबा के रखा है दोस्तों, निकाल लिया वहाँ से, इसको डुबा के रखा है गर्म पानी में। और फ्रंट का एरिया देखिए दोस्तों, ये फ्रंट का एरिया भी कितना गंदगी जमा हो चुका है। इसका बबल फिल्टर भी देखिए बहुत ज़्यादा इसमें गंदगी जमा हो चुका है। देखो जूम करके दिखाते हैं दोस्तों, ये देखिए कितना गंदगी भरा पड़ा है दोस्तों। सामने का भी दिखा रहे हैं दोस्तों कितना गंदगी है। इसके फिल्टर को निकाल के दिखाते हैं दोस्तों कितना गंदगी है। ये देखिए दोस्तों अंदर कितना काला काला हो चुका है पूरी तरीके से, इसमें ऑयल जम चुका है। कस्टमर ने बहुत दिन से कराया नहीं था, पहली बार सर्विसिंग हो रहा है दोस्तों इस chimney का, फर्स्ट टाइम सर्विसिंग हो रहा है। ये देखो कितना काला काला जमा हो चुका है इस chimney के अंदर। और इसके प्लेट को भी निकालेंगे दोस्तों, देखिए ये देखो प्लेट को निकाल दिया। प्लेट निकालने के बाद नीचे का एरिया देखिए दोस्तों कैसे काला हो चुका है और लाल लाल टाइप का दिख रहा है। ये सब ऑयल है दोस्तों जो हम लोग यूज़ करते हैं खाने में, उसी का ऑयल इसमें जाके जमा हो चुका है। ये देखिए फिर से दिखा रहे हैं आपको कितना गंदगी कर चुके हैं ये। उसके बाद मेरे को बोला इसका फ़िल्टर देखिए बाहर निकालने के बाद आपको दिखा रहे हैं कितना गंदगी जो है। इसका ब्लोअर और पीछे का प्लेट ये सभी को डुबा के रखे हैं दोस्तों। ये देखिए कितना सारा गंदगी भरा पड़ा है दोस्तों। फिर से दिखा रहे हैं फ़िल्टर को। ये सब गंदगी को हम लोग एकदम चकाचक साफ कर देंगे दोस्तों। ये देखिए सफाई करने के बाद दोस्तों ऐसा हमारा chimney हो गया, एकदम नया हो गया। इसका ब्लोअर सोल्ड लगने लग रहा है। उसके बाद इसका बफल फिल्टर को भी दिखाते हैं दोस्तों। ये देखिए सफाई के बाद कितना अच्छा लग रहा है दोस्तों, ऐसा लग रहा है नया फ़िल्टर है। इसका जाली जो है नया टाइप का लगने लग रहा है। और पीछे का एरिया को दिखाते हैं, ये देखिए इसका अंदर का भी ऑयल वगैरह को निकाल दिए हैं पीछे का, और ऊपर का भी दिखा रहे हैं दोस्तों। ऊपर के एरिया भी देखिए बढ़िया से क्लीन हो चुका है। ये ये देखिए कितना क्लीन हो चुका है, एकदम फ्रेश लग रहा है। उसके बाद इसका ब्लोअर लगा दिए है। ब्लोअर लगाने के बाद देखिए घुमा के देख रहे हैं, देखिए कितना स्मूथ चल रहा है और अच्छे से क्लीन हो चुका है, एकदम फ्रेश लग रहा है। अब फ्रंट करिए, देखिए देखिए दोस्तों कितना कहाँ काला काला गंदगी हो चुका हो चुका था, लाल हो चुका था। वो देखिए वाइट है, एक्चुअल में ये वाइट कलर का ही रहता है जब नया लेते हैं chimney तो। हमने इसको सफाई किया तब ये वाइट लगने लगा, जैसे chimney पहले नया ब्रांड जैसा है। ये देखो सामने फ्रंट देखिए कितना अच्छा लग रहा है। ये देखो प्लेट लगाने के बाद प्लेट भी कितना अच्छा से साफ हो चुका है, एकदम नया जैसा लग रहा है chimney. ग्राहक बोल रहा था कि एकदम नया कर दिया भैया आपने तो chimney को करके। देखिए फ्रंट दिखा रहे हैं आपको कितना बढ़िया लग रहा है, एकदम नया जैसा हो गया है chimney दोस्तों। ये देखिए ये वाला एरिया को देखिए, इसमें कितना गंदगी भरा हुआ था। ये वाला एरिया भी कितना बढ़िया से फ्रेश सुथरा हो चुका है। अब बैक का दिखाते हैं, देखिए पीछे साइड का भी कितना बढ़िया साफ सुथरा नया जैसा लग गया दोस्तों, एकदम फ्रेश न्यू लग रहा है। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों। धन्यवाद।